अचारी अलू बनाने के लिए सबसे पहले तेल करम करें और उसमें चोटे अलू को छील कर डालें और उन्हें लगातार चलाते रहें चलाते चलाते जब उनका कलर चेंज हो जाए यानि के वो 90% तक गल जाएं तो फिर उनके अंदर एक एक करके मसाले डालेंगे तो सबसे पहले हम डाल देंगे इसमें हरी मिर्च तो हरी मिर्च को काट के डालें और अपने आपशक्ता के अंसार इसको मिर्च को कम जादर कर सकते हैं उसके बाद इसमें लहसुन डालें और उसके बाद इसमें कटा हुआ प्याज डालने के बाद हम इसमें और शक्तर अमसान नमक डालेंगे नमक डालने के बाद इसमें थोड़ा सा हल्दी डालें और इनको अच्छे से मिक्स कर लें अब इसके अंदर हमें डालना है जो है अचार वाला मसाला तो अचार वाले मसाले में सौफ दनिया, हल्दी मिर्च नमाक और राई और थोड़ा सा खटाई पाउडर डाल के हमने बनाया है और ये चट पटे मसालेदार अचारी आलू बनकर तैयार हो गए हैं तो इनके लिए चपाती ये नान के साथ गर्मा गर्म सर्व करें